साथियों, आज के इस कारकम में, मैं देश के सभी किसानों को, गाउं में रहने वाली सभी भाई बहनों को, कोरोना से फिर सतक करना चाहता हूँ. ये संक्रमन अभी गाउं में भी तेजी से पहुच रहा है। उनकी भागिदारी उतनी ही आवशक है। आपने देश को कभी निराश नहीं किया है। इस बार भी आप से यही उम्मीद है। कोरोना से बचाव के लिए आपको खुद पर, अपने परिवार पर, सामाजिक स्तर पर, जोर भी जरूरी कदम है, आवश्यक्ता हैं, उसे हमें उठाने ही है। मास्क लगातर पहनना बहुत जरूरी हैं, वो भी ऐसा पहनना है कि नाक और मुपर पूरी तरह से धका रहे हैं। दूसरी बात, आपको किसी भी प्रकार के खांसी, सर्दी, जुकां, बुखार, उल्टी, दत जैसे लक्षनों को सामाने मानकर नहीं चलना है। पहले तो खुद को अथा संभव दूसरों से अलग करना है। फिर जल्द से जल्द कोरोना टेश करना है। और जब तक रिपोर्ट ना आए, तब तक डॉक्टरों से जो दवाई बताई हैं, वो जरूर लेते रहना है। साथियों, बचाव का एक बहुत बड़ा माध्यम है कोरोना का टिका। केंद्र सरकार और सारी राज्य सरकारे मिलकर ये निरंतर प्यास कर रही हैं कि जादा से जादा देश्वासियों को तेजी से टिका लग पाए। देश भर में अभी तक करीब 18 करोड वैक्सिन डोज दी जा चुकी है। देश भर के सरकारी अस्पतालों में मुप्त टिका करन किया जा रहा है। इसलिए जब भी आपकी बारी आएं तो टिका जरूर लगवाएंगा। ये टिका हमें कोरोना के विरूत सुरक्षा कबच लेगा, गंबीर बिमारी की आशंका को कम करेगा। हाँ, टिका लगाने के बाद भी मास्क और दोगज की दूरी के मंत्र को अभी हमें छोड़ना नहीं है।